Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेके आ रहा हूँ, देखिए तीस रुपए का DIVIDEND अनाउंस किया है इस कंपनी ने। साथ के साथ सबसे इंपॉर्टेंट बात और समझने वाली बात है इस शेयर में ऐसी है कि 20 लाख शेयर्स RAKESH JHUNJHUNWALA जी के पास है। आपको यकीन नहीं होगा लेकिन ये सच्चाई है, 20 लाख शेयर RAKESH JHUNJHUNWALA जी के पास यहाँ पे इस कंपनी में है। प्रॉफिट कितना कमाया ये इंपॉर्टेंट है, उसको भी देखते हैं क्योंकि क्वार्टर फोर के नतीजे आए हैं, DIVIDEND अनाउंस हुआ, DIVIDEND के ऊपर टैक्स की बातें मैं ऑलरेडी आपको प्रीवियस वीडियो में बता चुका हूं कि अब आपको DIVIDEND के ऊपर टैक्स भी देना पड़ेगा। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप बहुत सारी चीजें मिस कर रहे हो। जल्दी से जाइए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि यहाँ पे DIVIDEND का लालच अब टैक्स देना पड़ेगा। पूरी डिटेल इंफॉर्मेशन आपके लिए। रिलायंस इंडस्ट्रीज बिल्कुल सोना बना दिया है शेयर को, तीन रुपए से सत्रह रुपए के लेवल पे छह स्टॉक्स जिसमें बाइंग मोमेंटम देखने को मिल रहा है। उसके अलावा एलआईसी के बैंक का रिजल्ट, तो ऐसी इंफॉर्मेशन आपको मिलती रहती है। तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले और ज्वाइन बटन पर क्लिक करें क्योंकि यहाँ पे आपको मिलेगी डिटेल्ड पूरी technical analysis की सीरीज जिसको आप देख सकते हो, फायदा ले सकते हो। यहाँ पे कोई टिप नहीं दी जाती बल्कि प्रैक्टिस करने के लिए आपको मोटिवेट किया जाता है और आप प्रैक्टिस करते हो जिसकी वजह से आपको फायदा होता है। अब बात कर रहे थे जिस शेयर की हम, उसका नाम है MCX, यानी कि multi commodity exchange of India limited. ये स्टॉक अगर आप देखोगे तो करंट प्राइस इसका तेरह सौ के लेवल का है और बढ़िया DIVIDEND दिया है इसने इस बार। प्रॉफिट देखेंगे छह हज़ार करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। अगर देखोगे हर अट्ठाईस रुपए पे एक रुपए कमा के दे रहा है, डेट तो है ही नहीं, प्रॉफिट ग्रोथ सेल्स ग्रोथ जबरदस्त भाई, एक्सचेंज है आप फाइनली। अब मल्टी कमोडिटी एक्सचेंज मतलब अगर आप जाओगे देखोगे तो MCX करती क्या है तो आपको लगेगा वाह ये MCX है, metal and energy trade with trust MCX, जहां पे ये सारी चीजें ट्रेड होती हैं, gold, silver, copper, zinc, crude oil, cardamom, lead, ये सारे देखिए, ये डिटेल देखिए MCX यही एक्सचेंज है जिसका काम क्या है। अब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने परमानेंट रिकॉग्नाइजेशन इसको दिया हुआ है और nation wide online trading, clearing and settlement जो है कमोडिटी डेरिवेटिव का ये काम करता है। चलिए ये तो आपने बेसिक इसकी डिटेल देखी। पहले मैं आपको लेके चलूंगा इस स्टॉक की डिटेल में, RAKESH JHUNJHUNWALA के शेयर्स आपको दिखाऊंगा, बाकी चीजें बाद में हम बात करते रहेंगे। RAKESH JHUNJHUNWALA जी के शेयर देखिए सबसे पहले आप, झुंझुनवाला राकेश राधेश्याम जी बीस लाख शेयर्स हैं। आप देखिए अगर आपको यकीन नहीं हो रहा तो देखिए छह जीरो यहाँ पे है और मैं आपको जूम करके भी दिखाता हूँ। देखिए बीस लाख शेयर RAKESH JHUNJHUNWALA जी के नाम यहाँ पे दिख रहे हैं और 3.92% ये होल्डिंग इनकी है। उसके अलावा Axis mutual fund, UTI mutual fund, HDFC bank के भी अच्छे खासे शेयर्स यहाँ पे है, एलएनटी म्यूचुअल फंड, तो बहुत सारे mutual fund houses, Kotak Mahindra bank के शेयर्स यहाँ पे पंद्रह परसेंट कोटक महिंद्रा बैंक की हिस्सेदारी है, देख ले सकते हो आप, आप कोटक महिंद्रा बैंक की पंद्रह परसेंट की हिस्सेदारी यहाँ पे है। और बाकी देखिए बाकी लोगों के बहुत सारों के यहाँ पे शेयर्स हैं। अब हम बात करते हैं और डिटेल में। अब MCX की जब डिटेल देखोगे तो रिजल्ट देखिए तीस को रात को आया है, ये नौ दस बजे के आसपास से रिजल्ट आया। रिजल्ट पे यहाँ पे हमने देखा भाई तीस रुपये पर शेयर का जो है DIVIDEND दिया गया है।
भाई DIVIDEND तो अच्छा लगा, बढ़िया DIVIDEND है, आप देख सकते हो। अगर आपको यकीन नहीं हो रहा तो देखिए तीस रुपये पर शेयर का DIVIDEND जो है वो अप्रूव किया गया है। अच्छा नंबर दिख रहा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन रिजल्ट कैसा रहा उसके ऊपर बात करते हैं। अब एक्सचेंज है, काम तो चलेगा ही, आपकी गिरावट आए मार्केट में कुछ आ जाए, एक्सचेंज का तो काम चलना ही है। शेयर की खरीद फरोख्त तो चलती रहेगी, कमोडिटी की खरीद फरोख्त चलती रहेगी, तो एक्सचेंज का काम रुकने से रहा। इसलिए आपने देखा झुनझुनवाला जी ने 20 लाख SHARES दबा के रखे हुए हैं। अब बात करते हैं टोटल इनकम की, जरा ध्यान दें। टोटल इनकम पहले सबसे पहले ये नंबर सारे लैक्स में है, अब मैं इनको करोड़ में कन्वर्ट, कन्वर्ट करके आपको बताऊंगा। और टोटल इनकम पर अगर मैं फोकस करूं तो मुझे नंबर जो दिख रहा है 135 करोड़ का दिख रहा है, जो कि पिछले साल कितना था, 110 करोड़ का। तो आप सोचिए कुछ भी हो जाए इनका काम एक्सचेंजेस का चलना है और कंसिस्टेंट आपको पैसा मिलना है। तो 110 करोड़ से 134 करोड़, 135 करोड़ के आसपास ये सीधे सीधे जंप आपको देखने को मिल रहा है, जो कि पिछले क्वार्टर में 112 करोड़ था। यानी कि लोग खाली बैठे हुए हैं, घर पे बैठे हुए हैं, ट्रेडिंग करनी है भाई। बड़े बड़े लोगों को अभी के टाइम पे कुछ निकल रहे हैं, कुछ आ रहे हैं, ट्रेडिंग कर रहे हैं। और क्या, कोई मेटल में कर रहा है, कोई सोना खरीद रहा है, कोई चांदी खरीद रहा है, कोई कोई कमोडिटी खरीद रहा है। तो ये आपने देखी टोटल इनकम MCX की। अब टोटल इनकम देखिए तो बहुत सारी कॉस्टिंग भी लगी होगी। जब बहुत सारी कॉस्टिंग लगी है, कुछ एक्सेप्शनल आइटम होते हैं, कई सारी चीज़ें होती हैं, सॉफ्टवेयर सपोर्ट चार्जेस होते हैं एम्प्लॉय, क्योंकि यहाँ पे तो सॉफ्टवेयर सपोर्ट चार्जेस ही अच्छा खासा है, क्योंकि सॉफ्टवेयर का ही चार्ज देना है, उसके लिए पीछे जो चीज़ें सर्वर्स लगा रखे हैं। और आप बहुत सारी चीज़ें देखोगे तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स अगर मैं देखूँ वो कितना बना है, वो मुझे दिख रहा है 53 करोड़ से जंप होके 64 करोड़, और पूरे फाइनेंशियल ईयर के बाद देखें तो 153 करोड़ से जंप होके 265 करोड़, यानी कि पैसा ही पैसा भैया, देखिए कोई कमी नहीं है। पूरे फाइनेंशियल ईयर में अच्छा खासा jump, it is more than 100 crore in one financial year, jump है बेहतरीन। और अभी क्वार्टर के हिसाब से भी देखिए 53 करोड़ से 64 करोड़, कोई कमी आने से रही शेयर में भाई। कितनी भी गिरावट आ जाए लोग ट्रेडिंग करना, इन्वेस्टमेंट करना नहीं छोड़ेंगे, वो तो काम चलता रहेगा। और अब बात करते हैं इसके टैक्स एक्सपेंसेस भी होते हैं, तो प्रॉफिटेबिलिटी की बात करते हैं, क्या प्रॉफिट में पॉजिटिविटी आई है? हाँ जी, नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स जो मैं देख पा रहा हूँ वो क्लियरली 61 करोड़ से जंप होते हुए 65 करोड़ गया है। और ओवरऑल अगर फाइनेंशियल ईयर की बात की जाए तो 146 करोड़ से जंप होके 236 करोड़ तक गया है। और ये नंबर्स आप भी देख सकते हो, 146 करोड़, 236 करोड़, और यहाँ 61 करोड़ से 65 पॉइंट समथिंग गया है। तो अच्छी बात है, पॉजिटिव बात है। अब बात करते हैं नेट प्रॉफिट तो आपने देख लिया, अर्निंग पर शेयर को भी देखिए आप। अब अर्निंग पर शेयर को ही देख लीजिए कितना 12.87 है, जो कि पहले 12 के आसपास था। और पूरे ईयर का अगर आप देखोगे तो 28 से अर्निंग पर शेयर बढ़ के 46 तक गया। तो क्लियरली आपको दिख रहा है, अरे वाह, मजा ही मजा है, पैसा ही पैसा है भाई, एक्सचेंज ट्रेड कर रही है आपकी चीजें। तो आप देख सकते हो, ये आपको ओवरऑल आपने प्रॉफिटेबिलिटी देखी, रेवेन्यू देखा और RAKESH JHUNJHUNWALA जी का हिसाब किताब देखा। लेकिन इंपॉर्टेंट बात आप देखिए किस तरीके से इसने पास्ट में आपको अच्छी प्रॉफिटेबिलिटी दिखाई, बीच में डाउन जरूर हुआ था, फिर से अभी तेजी दिखा रहा है। अब बात करते हैं स्टॉक के ट्रेडिंग की, जब हम डिटेल देख रहे हैं तो टेक्निकल चार्ट्स पे। अब MCX जिस तरीके से आपने देखा होगा बीएसई का शेयर लिस्टेड है, वो भी एक्सचेंज है, और ये MCX का शेयर जो है वो लिस्टेड है, बीएसई एनएसई पे दोनों पे मिल जाएगा। और मार्केट में आया है, उसके बाद देखिए पीक जो बनाया था ये 1600 के लेवल का इसने बनाया था एक टाइम पे। उसके बाद गिरावट में जो लो बनाया है वो 200-300 के आसपास का इसने लो भी बनाया था। लो बनाने के बाद अभी देखिए रिसेंटली मैं कहूँगा 2019 के टाइम पे जब गिरावट आई थी तो 700-800 का लो बनाया था। और ये देख सकते हो, इन पॉइंट्स को आप देख सकते हो। और अभी के टाइम पे ये जो है स्टॉक अपने इस पीक के लेवल को पार करने की कोशिश कर सकता है। मार्च के टाइम पे गिरावट जरूर आई, लेकिन जितनी जल्दी ये रिकवर कर गया वो आप देख सकते हो किस तरीके से ये बहुत तेजी से रिकवर किया। फिलहाल मंथली टाइम फ्रेम पे मैं देखूं तो ये बहुत ही स्ट्रांग पोजीशन पे है, क्योंकि मंथली में बुलिश क्रॉस इसमें बन चुका है। अब बात करते हैं छोटे टाइम फ्रेम पे, समझने की कोशिश करते हैं MCX के शेयर को। आपने ऑलरेडी देखा RAKESH JHUNJHUNWALA जी जैसे लोग इसमें जबरदस्त होल्डिंग बनाए हुए हैं। तो वीकली में इस बार की गिरावट का कोई खास असर देखने को नहीं मिला, क्योंकि इस क्रॉस को, ये बुलिश क्रॉस अभी भी इंटैक्ट है। और ये देख सकते हो हल्का सा स्लिप जरूर हुआ, हल्का नहीं बड़ा स्लिप हुआ, बट ये मूविंग एवरेज जो है वो कंप्लीटली, मतलब यह है कि इनमें कोई क्रॉस बियरिश साइड में नहीं बना। अब इस पॉइंट को देख लीजिए, this is our breakout thing. इस ब्रेकआउट को तेजी के बाद, जैसा कि मैं आपको बार बार कहता हूं, आपको करेक्शन मिलेगा, कंसोलिडेशन मिलेगा। आप इस कंसोलिडेशन को देख सकते हो। जब शेयर 800 के लेवल से चढ़ के देखिए बिल्कुल 1100-1200 के लेवल पे गया था, तो यहाँ पे कंसोलिडेशन चाहिए थी, करेक्शन चाहिए थी। This correction can either be flat, this correction it can either be एक बड़ी करेक्शन भी हो सकती है, but this is just a flat. और आ, आप कहोगे कि इसको ये आपका पेनेंट काइंड ऑफ फॉर्मेशन है जो वीकली पे देखने को मिल रहा है। बट जैसे ही ये ब्रेकआउट हुआ और ये ब्रेकआउट इतना सक्सेसफुल हुआ और इतना सक्सेसफुल ब्रेकआउट आप कहोगे क्यों हुआ, क्योंकि जब भी ब्रेकआउट के नियर कंसोलिडेशन होती है और हल्का सा स्टॉक जो है हॉल्ट लेता है, तो इसका मतलब ब्रेकआउट बड़ा होने जा रहा है। और ये ब्रेकआउट आप देख सकते हो कितना बड़ा ब्रेकआउट हुआ है, जबरदस्त ब्रेकआउट मैं इसको कहूंगा, इंपॉर्टेंट ब्रेकआउट मैं इसको कहूंगा, वो आपने देखा। और छोटे टाइम फ्रेम पे जाके आप और अच्छे से इसको देख सकते हो, समझ सकते हो। देखिए छोटे टाइम फ्रेम पे जैसा कि हमने बार बार आपको बताया, ब्रेकआउट की एक बहुत ही बढ़िया डेफिनेशन होती है कि ब्रेकआउट धीरे धीरे देखिए रेंज हल्के हल्के कॉन्ट्रैक्ट हो रही है, near to the breakout level we have consolidation, that is a really important thing कि ब्रेकआउट के नियर कंसोलिडेशन। और उसके बाद शेयर ने जो धमाका किया 1150 के लेवल को पार करने के बाद, उसके बाद फिर से देखिए दोबारा आपको डेली टाइम पे आपको मिला लायंस अटैक और फिर से इसने तेजी दिखाई और शेयर वापस जा चुका है अपने 1375 के लेवल पे, यानी कि अगेन एक बड़े ब्रेकआउट के लेवल पे। अगेन मैं यही कहूंगा कि ये स्टॉक इसने तेजी दिखाई और इतने टाइम तक इसने आपको कंसोलिडेशन दिखाया, फिर से तेजी दिखाई, and we need a correction here, we need a correction in the form of consolidation. और किसी भी तरीके से यहाँ पे हमको थोड़ा सा नई एनर्जी लाने के लिए स्टॉक में थोड़ा सा हॉल्ट जरूर चाहिए, अदरवाइज जो ये अप ट्रेंड है वो सस्टेन नहीं रह सकता। तो थोड़ा सा हॉल्ट का यहाँ पे इंतजार करेंगे, तभी जाके अगली एंट्री पॉसिबल होगी, जो कि 1400 के लेवल के पार ही पॉसिबल होगी। फिलहाल जो उम्मीद है कि स्टॉक बहुत तेजी से इन लेवल तक जा सकता है। और आपने देखा कि किस तरीके से कितने दिन, मैं कहूंगा कि अप्रैल से लेके पूरे के पूरे मई के ऑलमोस्ट डेढ़ दो महीने के आसपास का टाइम इसने खाली कंसोलिडेशन में निकाला, उसके बाद अगली रैली आई। और यहाँ पे वाइंड अप करता हूँ वीडियो को। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो जरूर अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को आप शेयर जरूर कीजिए, लाइक कीजिए। चैनल अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लो। और इस तरह की ये बेसिक technical analysis सीखने के लिए आप भी membership ज्वाइन कर सकते हो ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। तीस रुपये का DIVIDEND जरूर है, लेकिन DIVIDEND का तो मैंने आपको पूरा फंडा पहले ही बता दिया कि अब आपको टैक्स भी देना पड़ेगा। बट यह है कि RAKESH JHUNJHUNWALA जी के बीस लाख SHARES इसमें है और इस शेयर पर इस तरीके से कोई इस तरीके से प्रभाव जो है बहुत कम पड़ने वाला है, एक्सचेंजेस में ट्रेड होते रहेंगे। And thank you, thank you for watching the video.